आज मैं आपके लिए मालपुआ की इतनी ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बनाने में बहुत आसान है, बहुत जल्दी बन जाती है। घर में कोई मेहमान आ गया है तो फटाफट से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, या कभी कुछ मीठा खाने का मन है तो ये रेसिपी यानी ये मालपुआ बनाकर खा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, PRITI GUPTA KITCHEN में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं मालपुआ। इसके लिए मैंने एक कप भर कर लिया है दूध। तो दूध हल्का गुनगुना है। आधी कटोरी लेंगे हम शक्कर। आप इसकी जगह पिसी हुई चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। आधा कट, आधा चम्मच लेंगे हम इसमें सौंफ का पाउडर, आधा चम्मच लेंगे हम इसमें इलायची पाउडर और इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब यहाँ लिया है मैंने मैदा। तो एक कटोरी मैदा लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसको डालते जाएंगे और इसको घोलते जाएंगे। आप चाहें तो यहाँ आधा मैदा और आधा आटे का यूज़ कर सकते हैं, यानी आधा कटोरी मैदा आधा कटोरी आटा। सारा मैदा हम इसमें डाल देंगे और इसका एक थिक बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। कोई लंग्स या गुठलियाँ नहीं होना चाहिए उसमें। इसको हम ढककर रख देंगे थोड़ी देर के लिए। इससे पहले मैंने इसमें डाली है मलाई, तो ये दो चम्मच मलाई है। अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं और नहीं डालना चाहते तो स्किप भी कर सकते हैं। इस मलाई को भी हम अच्छी तरह से घोल देंगे और इसको हम जब तक ढककर रख देते हैं, हम करते हैं चाशनी की तैयारी। एक पैन में लेंगे हम एक कटोरी शक्कर और एक कटोरी पानी। इसको हमें बिल्कुल हाई फ्लेम पर पकाना है। हाई फ्लेम पर ही हमें इसका एक सिरप बनाकर तैयार करना है। बिल्कुल आधा पिंच या एक पिंच के लगभग हम इसमें डाल देंगे लड्डू कलर। आप चाहें तो यहाँ केसर के धागे भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको हम फटाफट से उबाल लेते हैं। इसका एक सिरप बनाकर तैयार करना है। एक या दो तार की चाशनी का कोई झंझट नहीं है इसमें। इसमें अच्छी तरह से उबाल आ गया है तो हम चेक कर लेंगे इसको। ये देखिए, इसकी फीलिंग थोड़ी तेल जैसी चिपचिपी आने लगी है, मतलब कि हमारा सिरप बनकर तैयार है। इसको हम रख देते हैं साइड में। हमारा बैटर भी अच्छी तरह से फूल गया है। अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा गाढ़ा है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड कर सकते हैं। और देखिए, जब हम इसको गिराएंगे तो ये बिल्कुल रिबन की तरह गिरेगा, एक लेयर में गिरेगा। और देखिए, बहुत अच्छी कोटिंग आ जाएगी। आप जिस भी चम्मच का यूज़ करेंगे तो बैटर हमारा परफेक्ट है। तेल हमने गर्म होने रख दिया है और ये देखिए हमने टूथपिक डाला है तो उसमें बबल्स आ रहे हैं, मतलब कि तेल बराबर से गर्म है। अब एक चम्मच बैटर लेके हम बिल्कुल एक ही जगह पर डालना है, उसको घुमाना नहीं है। सिर्फ आप एक चम्मच बैटर लीजिए और उसको एक ही जगह एक ही लेयर में डालिए और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसके तेल ऊपर डालते जाएंगे ताकि ऊपर से भी इसकी सिकाई अच्छी तरह से हो जाए। जब ये सिक जाएगा दो मिनट में ही तो देखिए इस तरह से ये अपने आप छूट जाएगा और इस तरह से हम इसको हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे।
मैं आपको पास से दिखाती हूँ। तो देखिए इसकी परफेक्ट जाली भी आई है, बिना इनो बिना सोडा के। फटाफट से हम अपने सारे मालपुआ बना लेते हैं। तो ये देखिए डालते ही कितने बढ़िया बन रहे हैं, एकदम गोल मटोल फूले फूले से। बड़े छोटे आप अपने हिसाब से कर सकते हैं इन मालपुआ को। गैस का फ्लेम हमें मीडियम टू लो रखना है, हाई फ्लेम पर इनको बिल्कुल नहीं पकाना है। सारे मालपुआ हमारे बनकर तैयार हैं। तो वो ये देखिए परफेक्ट गोल बने हैं, एकदम टेम्पटिंग लग रहे हैं। तो इनको हम हम डाल देंगे चाशनी में। चाशनी हमारी हल्की कुनकुनी है। मालपुआ या चाशनी में से कोई एक चीज़ गर्म होना चाहिए, ठंडे या ना मालपुआ हो ना चाशनी हो। तो आप अगर गर्म मालपुआ है तो चाशनी भी हल्की गुनगुनी होनी चाहिए। और इसको हम तीन से चार मिनट के लिए इसमें छोड़ देंगे मालपुआ को, ताकि उसमें सारी चाशनी ऑब्ज़र्व कर ले। ये देखिए बहुत अच्छे लग रहे हैं, बहुत फटाफट से हमारे मालपुआ बनकर तैयार हुए हैं। रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। एकदम रसीले सॉफ्ट हमारे मालपुआ बनकर तैयार हैं। ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए। कुछ भी मीठा खाने का मन हो तो ये रेसिपी आप बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।